Hello friends, welcome to my channel Nishu's Zaika. मैं हूं निशु। आज हम बनाएंगे methi ka cheela. अगर मेथी पराठा खा के हो गए हैं बोर तो एक बार मेथी चीला को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए लेंगे एक बड़ा सा बर्तन और इसमें डालेंगे मेथी। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम मेथी लिया है, इसका पत्तियाँ तोड़कर और इसे अच्छे से धोकर बारीक काट कर डालें। और फिर इसमें डालेंगे आटा। तो यहाँ पे 150 ग्राम आटा डालें और अब इसमें जाएगा 2 चम्मच बेसन। बेसन डालने से आपका चीला जो है सॉफ्ट बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और अब इसमें जाएगा 2 हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और फिर इसमें जाएगा थोड़ा सा अजवाइन। इस तरह से हथेली पे मसल कर डालें, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप घटा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालने से बहुत ही चीला जो है सॉफ्ट बनता है, तो इसे ज़रूर डालें। और फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, ज़्यादा देर तक सॉफ्ट रहता है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब लेमन जूस, इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसका घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम अच्छे से बैटर तैयार कर लेंगे, जिस तरह डोसा का बैटर बनाते हैं। इसे आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, शाम को स्नैक्स में बना सकते हैं, टिफ़िन में रख सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और हेल्दी भी होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं बैटर बिल्कुल रेडी है। तो इसी तरह से आपको बना लेना है। तो चलिए इसे हम सेक लेते हैं। सेकने के लिए गैस ऑन करें और उस पर चढ़ाएंगे तवा। तवा को गर्म होने दें और इस पर हम 1 चम्मच तेल स्प्रेड कर लेंगे, पूरा फैला लेंगे और इसे गर्म होने दें। गैस का फ्लेम मीडियम कर ले। तो यहाँ ये देख सकते हैं ये गर्म हो गया है। तो अब हम इस पे डालेंगे 2 चम्मच बैटर और इसे चम्मच से ही इस तरह से गोल कर लेंगे, शेप दे देंगे और इसे 1 मिनट के लिए सेक लेना है। तो यहाँ पे 1 मिनट हो गया है। तो अब हम इसे पलट लेंगे और इस पे थोड़ा सा तेल स्प्रेड कर लें और इसे अच्छे से पकने दें। गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे 2 मिनट तक सेक ले, इसी तरह से उलटते पलटते हुए। तो यहाँ पे हमारा methi ka cheela बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। तो इसे आप ग्रीन चटनी, सॉस, दही या चाय के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही मस्त लगेगा। तो इसी तरह से हम बाकी चीले को सेक लेंगे। तो इस तरह से methi ka cheela ज़रूर ट्राई करें और एंजॉय करें। अगर ये वीडियो पसंद आई हो।
अच्छी लगी हो तो इस रेसिपी को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Thank you.